नमस्कार, मैं tarun verma और मैं एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। इस वीडियो से हम अपनी OCD real life stories की सीरीज़ को आगे बढ़ाएंगे और इस वीडियो में एक नई OCD स्टोरी के बारे में बात करेंगे। तो आइए आगे बढ़ते हैं और आज की स्टोरी मैं आपको बताता हूँ। मैं देखती हूँ कि एक छोटी सी लड़की अपने बिस्तर पर बैठी है जो अपने जर्नल में लिख रही है ऐसे एक विषय के बारे में जिसने उसकी आज़ादी पूरी तरह से छीन ली है। वह लिखती है, मैं हमेशा आपका गुणगान करूंगी और हमेशा आपको प्रेम करूंगी। किसी भी रीडर को ये लगेगा कि भाई ये जो छोटी लड़की है ये कितनी क्यूट है, कितनी डिवोटेड है, कितनी बड़ी भक्त है। पर उसने यही लाइन, यही फ्रेज़ हर एंट्री के, जर्नल के हर पेज के अंत में कई महीनों से हर पेज पर लिखा है। और अगर वो ये लिखना भूल जाती है तो इसका मतलब है कि उसने अपने भगवान को याद नहीं रखा और भगवान को भूल जाने का मतलब है कि अब वो नर्क में सड़ेगी। वो इस फ्रेज़, इस लाइन से बंध चुकी है, इसकी जंजीरों में पूरी तरह से जकड़ी जा चुकी है। अपनी जर्नल एंट्री लिख लेने के बाद, उसे बंद करने के बाद वो खुद को मजबूर करती है कि वो जागे, कई घंटों तक रात भर जागे, क्योंकि वो जो प्रेयर करती है, वो जो आखिरी प्रेयर होती है, वो बस उसे सही तरह से दोहराना चाहती है। वो बस उसे दोहरा नहीं पाती तो बार-बार उसे रिपीट करती जाती है। अगले दिन वो स्कूल से घर आती है, अपने बेड पर बैठ जाती है और कई घंटों तक वहीं पड़ी रहती है, बजाय इसके कि वो अपना होमवर्क करे। शायद वो बहुत सारा समय ढूंढती है ताकि वो माफ़ी के लिए भगवान से भीख मांग सके, ताकि ये बात साबित हो जाए कि अब उसे फाइनली बचा लिया जाएगा, अब उसे सज़ा नहीं मिलेगी। वो नहीं बता सकती सबको अपने गॉड के बारे में, और वो अक्सर ये सोचती है, परेशान रहती है कि क्या वह सच में अपने भगवान को जानती है, क्योंकि उसमें करेज नहीं है यह बताने की, करेज नहीं है यह फेस करने की कि वह अपने भगवान को जानती है या उससे पूरी तरह कनेक्टेड है। क्या यह OCD है? वो लड़की अब बड़ी हो जाती है और युवावस्था में कदम रखती है। वो प्यूबर्टी को हिट करती है। बहुत सारे अनवांटेड थॉट्स उसके दिमाग को पकड़ लेते हैं, उसके दिमाग पर हावी हो जाते हैं बिना उसकी इच्छा के, बिना उसके चाहे। जो भी दिमाग में उसके मेंटल इमेजेस बनते हैं वो उसको रोकते हैं कि वो संडेज को चर्च में जाके अपने जो प्रीस्ट हैं उनको ध्यान से सुन सके। और वो अक्सर परेशान हो जाती है, सोचती है कि क्या कहीं वो बहुत आगे तो नहीं निकल चुकी है, क्या उसका ध्यान पूरी तरह से बन रहा है, क्या वो जो बोले जा रहे थे उसका ध्यान क्या उनकी बातों पर पूरी तरह से है।
जर्नल में फिर से यह पढ़ने में मिलता है कि जो भी चीज़ें और विचार जो मेरे मन में आते हैं वो बहुत ही फ्रस्ट्रेटिंग है, ना ही केवल इम्प्योर हैं पर बड़े ही पाप से भरे हैं विचार। मैं ये भी नहीं जानती कि वो वहाँ आए कैसे। मैं भगवान से बार बार बोलती रहती हूँ कि मुझे माफ़ कर दो इन विचारों के लिए, इनको प्लीज़ यहाँ से मिटा दो, दिमाग से निकाल दो, यह मेरी गलती नहीं है, मैं ये नहीं सोच रही। पर ये विचार तो कहीं जाते ही नहीं, ये तो बार बार आते ही रहते हैं। ये टीनेजर जो है ये सुंदर बनना चाहती है, यह चाहती है कि लोग इसे नोटिस करें, देखें इसे, पर मेकअप लगाने का मतलब है कि वो नफरत करती है उस रूप से, उस रंग रूप से जो कि भगवान ने उसे दिया है, जैसा कि भगवान ने उसे बनाया है। वो अपनी कमियों को इस वजह से ढकना नहीं चाहती और लोगों से बात करने से भी दूर भागती है, क्योंकि लोग पूछ सकते हैं कि भाई तुम मेकअप क्यों नहीं लगाते। वो नहीं समझेंगे उसके इस फितूर को कि वो क्यों खुद को इस हद तक डिनाई करती है, खुद को बेहतर बनाने से इतना ज़्यादा रोकती है। वो जो भी करती है वो बस इस बात को ध्यान में रखकर करती है ताकि वो अपनी आत्मा ना बेच दे कुछ ऐसे दुश्मनों को, कुछ ऐसी चीज़ों को जो कि शायद उसे भगवान ने नहीं दिए, शायद भगवान जिन्हें यहाँ नहीं बनाता, नहीं उसने यहाँ पर उन चीज़ों को क्रिएट किया। क्या ये OCD है? अब वो कॉलेज में चली जाती है, घंटों बीत जाते हैं जब वो हर तरह से कोशिश करती है कि वो पूछे कि कोई क्लैरिटी कैसे मिलेगी मुझे। वो सोचती है कि क्या सही है क्या गलत है। उसके लिए गॉड, एक परफेक्ट भगवान, कभी भी इम्परफेक्ट प्रेयर्स को नहीं सुनेगा। वो अपने बिस्तर में लेट जाती है इस उम्मीद से कि किसी तरह से ये विचार रुक जाएं जो कि उसको प्रेयर करने से रोकते हैं। यहाँ तक कि ये विचार ज़ोर ज़ोर से उसके दिमाग में शोर मचा मचा कर आते हैं, जो कि उसे बार बार उकसाते हैं कि वो कुछ अलग ही लाइन पर, अलग ही दिशा में अपनी प्रेयर ले जाए। वो उसको उसकी प्रेयर करने से भटका देते हैं। और यही वो आवाज़ें हैं जो उसके दिमाग में दौड़ती हैं, जो कि उसे बताती हैं कि भगवान उसको नहीं पसंद करता, भगवान को उससे कोई लेना देना नहीं है। वो बार बार उसके दिमाग में इंटरप्शन देती रहती हैं। वो जो भी अपने बारे में फ्यूचर में अपने लिए सोचती है, उन सपनों में, उन विचारों में घुस घुस कर ये विचार उसको रोकते हैं और किसी तरह से इंटरफेयर करते रहते हैं। फिर से उसके जर्नल की एक एंट्री कुछ ऐसा बताती है कि मैं बेहद फ्रस्ट्रेट हो चुकी हूँ, बहुत परेशान हो चुकी हूँ कि इतनी सारी चीज़ें हैं जो मुझे रोकती हैं, डिस्ट्रैक्ट करती हैं आपसे जुड़ने में। हे भगवान, मैं अपने दिमाग को बस दौड़ने देती हूँ जब जब मैं ये देखती हूँ कि मैं आपके प्रति फेल हो रही हूँ, आपको निराश कर रही हूँ।
अगर ये सारा टाइम दिमाग में घूमने वाला गिल्ट और ये जो डाउटफुल थॉट्स हैं, अगर ये आप नहीं हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मैं आपसे भीख मांगती हूँ कि इन्हें बदल दें। मैं पाती हूँ कि मैं बहुत ही बुरे रास्ते पर जीवन के जा रही हूँ और नीचे गिरती जा रही हूँ और नीचे गिरती जा रही हूँ और ऐसे जंजाल में, ऐसे गटर में फंसती जा रही हूँ जिससे शायद मैं बाहर ना आ पाऊँ। क्या ये OCD है? अब मैं ऐसा देखती हूँ कि एक औरत है जिसके इर्द गिर्द बस कुछ भूत हैं जो घूम रहे हैं, चारों तरफ उसके दिमाग में बस कुछ भूतिया विचार ही हैं। वो 24 की हो चुकी है और वो बस गाने ही सुनती रहती है, एक के बाद एक नए नए गाने ही सुनती रहती है, बार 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 एक ही तरह के सॉन्ग्स सुनती है। ये सिर्फ वो अपने को रिलीफ देने के लिए करती है। उसने हर तरह के ट्रिगर को तो पूरी तरह से दबा दिया है, पूरी तरह से दफना दिया है, पर ये एक ऐसा है जिसको वो नहीं दफना पा रही है। उसके ऑब्सेशंस उसे बताते हैं कि कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो है जो एबनॉर्मल है उसके बहुत ही हाई स्टैंडर्ड्स के बारे में। पर वो खुद को चीख कर बोलती है कि परमात्मा की सेवा में लगे रहना तो एक टॉर्चर है, बार बार परमात्मा को खुश रखने की कोशिश करना तो बस बर्दाश्त से बाहर हो रहा है। वो फिर से अपने बिस्तर पर बैठती है, अपने जर्नल में फिर से लिखती है और कोशिश करती है कि किसी तरह से वो आज़ाद हो जाए। पर इस बार उसके पास कुछ नया है। क्या ये सच में OCD है? मैं पूरी ज़िंदगी भर ये सब सोच सोच के एग्जॉस्ट हो चुकी हूँ, ये सब इमेजेस देख देख के पूरी तरह से थक चुकी हूँ। मुझे लगता था कि भगवान ने मुझे किसी तरह से ट्रैप कर रखा है, मुझे किसी तरह की सज़ा दे रहा है, पर मुझे ऐसा लगता था ये सब तो नॉर्मल है क्योंकि मैं पाप से भरी विचार दिमाग में लाती हूँ। इस पूरे वक्त, इस पूरे टॉर्चर के दौरान ये जो गिल्ट, ये जो शेम मेरे अंदर रहा, ये जो चेन्स थी जिनसे मैं जकड़ी रही, मुझे बिल्कुल भी आइडिया नहीं था। क्या ये OCD था? लोग इस लड़की को बहुत ही ज़्यादा प्रेज़ करते थे, उसकी तारीफ़ करते थे कि कितनी ज़्यादा ये भगवान में अपनी भक्ति करती है, कितनी ज़्यादा परमात्मा में लीन रहती है। और उसके पेरेंट्स भी बहुत ज़्यादा प्राउड फील करते थे कि उनके बच्चे कितने अच्छे भक्त हैं। उनके किसी भी बच्चे ने कभी विद्रोह नहीं किया, किसी को कभी काउंसलिंग की ज़रूरत नहीं पड़ी और परिवार में कभी भी इस चीज़ के लिए शर्मिंदगी नहीं झेलनी पड़ी कि उनको उनके परमात्मा में विश्वास की कमी है। कभी ऐसा कोई देख के कह भी नहीं सकता था कि इस परिवार में कोई ऐसा व्यक्ति है जो परमात्मा में पूरी तरह से फेथ नहीं रखता। पर ये लड़की थोड़ी अलग थी, वो हीलिंग चाहती थी, पर ये जो परिवार था इसकी अपनी एक विरासत थी जिसे वो किसी भी कीमत पर बनाए रखना चाहते थे और किसी भी तरह से झुकना नहीं चाहते थे। अब ये जो यंग एडल्ट थी, इसके पीछे एक बहुत बड़ा अतीत था जिसमें एक छोटी सी बच्ची थी, एक टीनेजर थी, वो किसी तरह से दब चुकी थी, छुप चुकी थी। किसी को इस बात का आइडिया भी नहीं था कि इन ऑब्सेशंस के नीचे दबी हुई एक बहुत ही ज़्यादा ट्रॉमेटिक मेमोरीज हैं, बहुत ही ज़्यादा एक ट्रॉमा है, सदमा सा है जो कि दबा हुआ है, जिसे कोई नहीं जानता, कोई नहीं जान पाता।
काउंसलिंग लेना अब एक आज़ादी जैसा महसूस होता है, पर अपनी कमियों को एक्सेप्ट कर पाना एक नरक जैसा महसूस होता है। इतने सालों से जिन इमेजेस को, जिन मेंटल थॉट्स को उसने दबा के रखा है, उनको अब अनटेंगल करना, उनको खोलना, उनको फेस करना अब बहुत भयानक लगता है। बहुत ही ज़्यादा डर लगता है कि कैसे इन दबी हुई इमेजेस को बाहर निकाला जाए, कैसे इनकी हीलिंग की जाए। पर अब वो अपनी स्ट्रगल को रियलाइज़ कर रही है और वो देख रही है कि जो स्ट्रगल उसने की है वो एक्चुअल में क्या थी, उनका नाम क्या था, वो किस तरह के लक्षण थे, किस तरह की कि उसने जो संघर्ष थे वो अपने जीवन में देखे और जो विचार थे वो किस तरह के थे। पर फिर भी कभी-कभी ऐसा लगता है कि शायद वो पाप करती है, शायद वो जो सोचती है वो एक तरह का पाप है। यही तो OCD है। पर यह औरत अब जानती है कि वो उतनी टूटी हुई नहीं है जितना कि वो एक समय सोचती थी। अब उसको उम्मीद है, अब वो आगे बढ़ रही है, अब वो कुछ बेहतर उम्मीद और बेहतर दिशा अपने जीवन में ढूंढ रही है, क्योंकि अब वो अपना इलाज करा रही है। अब वो अपने इस इलाज से, अपने इस मन में बैठे जो इमेजेस हैं इनको फेस करके अब इनसे मुक्त होने की तरफ आगे बढ़ रही है और धीरे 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 उसका भगवान से कनेक्शन भी मजबूत हो रहा है और साथ ही साथ अब उसके अंदर डर जो है भगवान का वो भी बहुत कम हो रहा है। अब थोड़ा थोड़ा वो रियलाइज़ करने लगी है कि उसने कोई ऐसे बड़े पाप नहीं किए। ये पाप नहीं थे जो वो सोचती थी कि उसके मन में जो विचार आते हैं, उसके मन में जो इमेजेस आती हैं वो उसके पाप की वजह से हैं, क्योंकि वो अंदर से गंदी है, उसके अंदर एक बुरी आत्मा बैठी है। वो ये समझ चुकी है कि यह एक बीमारी है और ये बीमारी का इलाज अब वो ढूंढ रही है, कर रही है और काउंसलिंग और थेरेपी की मदद से वो बहुत अच्छा प्रोग्रेस भी कर रही है। ये औरत अब जीवन में नई उम्मीदों के साथ भर चुकी है। अब ये नए ड्रीम्स देख रही है। वो पुराने ड्रीम्स जिसे ये एक बार दबा चुकी थी, किसी वक्त वो इनसे हिम्मत हार चुकी थी, अब वो उन्हें फिर देखने की हिम्मत जुटा रही है और फिर अपने ड्रीम्स को पूरा करने की तरफ आगे बढ़ रही है। वो पूरी उम्मीद से और पूरी खुशी से अपने जीवन को आगे पॉजिटिव होता हुआ, ऑप्टिमिस्टिक होता हुआ देख रही है और वो आगे बढ़ती ही जा रही है। तो ये स्टोरी अब यहीं समाप्त होती है। उम्मीद है ये स्टोरी रिलीजियस OCD के बारे में आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें और साथ ही साथ चैनल सब्सक्राइब करें अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो। धन्यवाद।